हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे pensioners के लिए जो है एक बड़ी खुशखबरी है। pensioners के लिए जो है एक नए दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। pensioners की पेंशन की पेमेंट को लेकर, pensioners की Gratuity को पेमेंट को लेकर, pensioners की लीव इनकैशमेंट को लेकर, ये जितने भी चीज़ें हैं जिसके लिए pensioners को देरी होती है, pensioners को इधर उधर के धक्के खाने पड़ते हैं, अब पेंशन मंत्रालय की तरफ से जो है प्रॉपर दिशा निर्देश आ रहा है कि जब आप रिटायरमेंट होके जाते हैं उससे पहले ये सब काम होना चाहिए। दोस्तों, पूरा का पूरा एक लेटर जारी हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। बात करेंगे दोस्तों, दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जहां पे काफ़ी टाइम बाद जो है केंद्रीय कर्मचारी और pensioners के लिए अच्छी खबर है। एआईसी पिन के जो आंकड़े हैं, जिसका कि सभी को वेट होता है हर महीने, क्योंकि एआईसी पिन के आंकड़े जो है वो स्टेप बाय स्टेप होते हैं, जो कि आपको बताते हैं कि आपका महंगाई भत्ता किस लेवल पे जा रहा है, कितना बढ़ेगा जनवरी से। उसको लेकर दोस्तों अब क्लियर हो गया है और एआईसी पिन के आंकड़े यानी कि लेबर ब्यूरो ने जो है एआईसी पिन के आंकड़े जारी कर दिए हैं और इस एआईसी पिन के आंकड़े के बेसिस पे अब अभी की डेट में दोस्तों, अभी हमारे पास अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तीन महीने हैं जिसके कि आंकड़े अभी जारी नहीं हुए, लेकिन जो तीन महीने के जो आंकड़े जारी हुए हैं उससे आपका जनवरी से कितना कंफर्म हो चुका है और अगर इतने ही अगर बढ़ते रहे तो इस केस में दोस्तों आपको कितना जो है जनवरी तक मिलने, मतलब मैक्सिमम कितना आपको मिल सकता है, एक उसका आइडिया आ चुका है, क्योंकि ऑलरेडी तीन महीने का आ चुका है और तीन महीने का आना है। तो दोस्तों बात करेंगे आज के इन दो इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों पहला बहुत इंपॉर्टेंट खबर है जो हमने बात किया था, पेंशन Gratuity पर केंद्र ने जो है, केंद्र सरकार ने नए निर्देश दिए हैं पेंशन मंत्रालय की तरफ से, और पेंशन और Gratuity को लेकर केंद्र सरकार का नया दिशा निर्देश अब रिटायरमेंट की तारीख से दो महीने पहले, तो ये जो प्रक्रिया है उसको दो महीने पहले शुरू करनी है। पेंशन पेमेंट ऑर्डर जारी करना होगा। डीओपीपीडब्ल्यू पेंशन एवं पेंशन विभागीय कल्याण विभाग को पंद्रह तारीख तक अगले पंद्रह महीनों में रिटायर्ड होने वाले सभी कर्मचारियों की सूची तैयार करनी होगी। तो दोस्तों कहीं ना कहीं जो पूर्व सैनिक हैं, केंद्रीय कर्मचारी हैं जो कि रिटायर्ड होने जा रहे हैं, अब उनकी सुविधा के लिए उनके रिटायरमेंट के पंद्रह महीने पहले दोस्तों ये एक्सरसाइज शुरू की जाएगी। और एक बहुत अच्छी पहल है जिसमें कि जो लोग भी रिटायरमेंट जा रहे हैं उनको कोई सिरदर्द ना हो। ये डिपार्टमेंट का काम रहेगा कि पंद्रह महीने पहले से तैयारी शुरू करेंगे।
क्योंकि अभी क्या होता है, रिटायरमेंट के बाद से फिर pensioners के जो है शुरू हो जाते हैं काम, उनकी Gratuity नहीं मिलती, उसके लिए फॉर्म भर रहे हैं, उनको जो है कई बार उनको लीव इनकैशमेंट के पैसे नहीं मिले होते हैं, पेंशन लागू होने में देरी होती है। अब कर्मचारियों को पेंशन और Gratuity के लिए नहीं होगा परेशान, क्योंकि अब ये जो डिपार्टमेंट है ये सुनिश्चित किया जाएगा कि समय पर भुगतान जो है हो। तो DOPPW ने कहा है कि नियम 54 के अनुसार प्रत्येक विभागाध्यक्ष को हर महीने की 15 तारीख तक, मतलब ये हर महीने के एक तरीके से उनके कायदे कानून में डाला जा चुका है कि हर महीने, मतलब अगर हम बात करें अक्टूबर महीने के 15 को, नवंबर महीने के, ये लिस्ट भेजनी भेजनी है, क्योंकि हर बारी कोई ना कोई जो है रिटायरमेंट के लिए किसी न किसी का नंबर आ रहा है। इससे ये सुनिश्चित किया जाएगा कि 15 महीने पहले से उनके लिए वो एक्सरसाइज शुरू हो जाएगी और जो भी उनके पेंडिंग जो है Gratuity की बात है, चाहे उनका जो लीव इनकैशमेंट का कैलकुलेशन है, उनकी पेंशन लागू करना है, वो सब का सब दोस्तों वो टाइमली किया जा सके। दोस्तों 15 महीने का टाइम काफ़ी होता है और ये लिस्ट और उनके लिए सुनिश्चित करेगी कि the moment they are going for retirement everything is available to them. इसके अलावा दोस्तों पेंशन का मामला लेखा अधिकारी के पास पहुंचने के बाद उन्हें आवश्यक जांच करनी होती है और ये जांच करने में जब आप रिटायरमेंट के बाद आते हो तो ये जांच में ही ज़्यादा टाइम जाता है। इसीलिए दोस्तों एक बड़ी खबर है जहाँ पे ये जो एक्सरसाइज में टाइम है, तभी जो दोस्तों आप देख सकते हैं 15 महीने का टाइम लगा रखा है। तो आप सोच सकते हैं कि इससे पहले अगर ये एक्सरसाइज नहीं की जाती तो इसकी वजह से ही जो है pensioners को दिक्कत आती है, क्योंकि ये सारी की सारी जांच में टाइम लगता है। तो इंस्टेड की रिटायरमेंट के बाद ये जांच की जाए, ये एक अच्छी बात है कि ये रिटायरमेंट से पहले की जाए। जिस दिन रिटायरमेंट पे जा रहे हैं आपको ये सारी की सारी चीज़ें जो आपके हाथ में होनी चाहिए। दोस्तों काफ़ी अच्छी खबर है pensioners के लिए पेंशन मंत्रालय की तरफ से। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, और वो है आपका एक और अच्छी खबर है जहाँ पे AIC पिन के आंकड़े जारी हो चुके हैं और AIC पिन के आंकड़ों में जो है अब केंद्रीय कर्मचारियों और pensioners की अच्छी खबर है। महंगाई भत्ता में भारी उछाल है। अगर हम आंकड़ों की बात करें उसमें भी, और अगर हम बात करें कि महंगाई भत्ता कितना है, उन दोनों में अच्छी खबर है। जहाँ पे अभी जुलाई और अगस्त को हम कंपेयर करें तो जुलाई से जो अगस्त में जो डेटा आया था उसमें 0.1 की जो है कटौती हुई थी, यानी कि घाटा हुआ था। लेकिन अब जो है सीधे सीधे महंगाई भत्ते में 0.7 परसेंट, ज़ीरो पॉइंट सेवन पॉइंट की बढ़ोतरी हुई, क्योंकि ये नंबर्स होते हैं। तो अब जो है 142.6 से बढ़कर 143.3 हो गया है। और इसकी अगर हम बात करें कि महंगाई भत्ता कितना हो गया, तो आज की डेट में दोस्तों महंगाई भत्ता 54.49 हो गया। अगर 54.5052 होता है तो अल्टीमेटली आपका महंगाई भत्ता 55 परसेंट हो गया। तो कहीं ना कहीं 55 परसेंट तो तय है आपका कि महंगाई भत्ता हो चुका है, लेकिन अभी भी हमारे पास तीन महीने हैं। अगर इस तरीके से भी अगर आगे बढ़ता है तो भी हमारे पास जो है 56 परसेंट जो है आपका महंगाई भत्ता जो है या महंगाई राहत आपको जनवरी से मिलेगी। दोस्तों ये थे आज के दो इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.